हे काईज आपका स्वागत है मोटर अक्टिन में अच फिर से मेरा नाम एराच सिथरानी और आज हम बात करने वाले हैं आपकी फेवरेट गाडिया या फिर सारी गाडिया जिनके भी ग्लोबिल एंड कैप ने रिजल्ट्स दिये हैं और क्रैश टेस्ट अब इससे पहले कि मैं कोई डीटेल में आपको जरूर बताना चाहता हूं कि ये ग्लोबिल एंड कैप क्या है एंड कैप एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कार टेस्टिंग करता है फॉर सेफटी इसका मतलब यह नहीं कि वो फिलाल सारी गाडिया टेस्ट कर रहा है और वो ऑफिशली इंडिय इंडिया में अभी तक लॉंच नहीं किया गया उसको तो इस विज़े से उसने काफी गाडिया इंडिया में टेस्ट नहीं किये पर फिर भी एक ग्लोबिल बॉडी है और ग्लोबिल लेवल पर बात करते हैं तो इंडियन आटो इंडिस्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और इस विज़े से उन्होंने काफी सारे इंडियन कास के क्रैश टेस्ट किये हैं बहुत के पेंडिंग हैं पर काफी सारों के क्रैश टेस्ट किये हैं अब किसको 0,1,2,3 मिला है हम यह सब आपके लिए कवर करने वाले है इन अलोड ओब डीटेल पर सबसे पहले च टेस्ट किया है and different stuff around it so कोई कोई टेस्ट पुराने भी है जो फिलहाल गाड़ी में airbag नहीं था उसको टेस्ट किया था लेकिन जिन गाड़ीों में अभी airbag आता है उसको टेस्ट नहीं किया गया है so इस वज़े से ने रिजल्स बाहर नहीं आये हैं उनके कब आएंगे कुछ नहीं कह सकते क्योंकि एक independent body है वो लोग अपने decisions खुद लेते हैं और वो प्रायर अनॉंस नहीं करते कि वो कौन-कौन सी गाड़िया टेस्ट करने वाले है so ना आप ना मैं कोई भी ये कह सकता है कि कौन-कौन सी गाड़िया अभी वो आगे चलके टेस्ट करेंगे और तरफ जिनको zero मिले हैं ओके तो शुरू करते हैं with the five star rated car number one पे एक ही गाड़ी है hatchback में five star rated वो है Tata Altros इस गाड़ी को पूरे five star मिले थे और इसकी ability to give you best safety हमेशा से जानी जाती है Tata Motors हमेशा से मजबूत गाड़िया बनाता है और इस गाड़ी को भी कुछ अलग treatment नहीं मिला इस पे भी Tata Motors ने ध्यान दिया है और काफी मजबूत गाड़ी बनाई है अब ये गाड़ी में आपको दो airbag standard आते हमेशा से और इसी पे इस पे test किया गया है इसमें airbag के बिना model बेचा ही नहीं जाता है भारत देश में और इस विज़े से इसमें आपको बिना airbag के एक भी variant नहीं मिलेगा तो Tata Altros एक मात्र गाड़ी है पूरे hatchback में भारत देश में जिसको test किया और पूरे 5 स्टार मिले है इसके बाद दुसरे नमबर पे जो गाड़ी आती है जिसको 4 स्टार मिले है तो इसमें आपके पास 2 options आते है एक तो आता है Toyota की Etios लीवा इस गाड़ी ने पूरे 4 स्टार स्कोर किये है in the crash test ये Toyota की Etios पे बनाए गई hatchback है अफकोस इसमें भी आपको दो airbag standard आते है शुरू आज से ही और इस वज़े से इसमें आपको बिना airbag वाला variant नहीं उपलप्त कराए गया है अगली गाड़ी जिसको 4 स्टार रेटिंग मिले है वो है Volkswagen Polo पर यहां पर दो कहानिया है पहले Polo में वेरिंट्स आते थे लोर वेरिंट्स जिसमें airbag नहीं आता था उन्होंने उस वेरिंट को जब टेस्ट किया था तो उसको पूरे 0 मिले थे क्या मिले थे शुरू निय अंक मिले थे और जब इसमें airbag डाल दिये तो इसको 4 स्टार मिले अब यह नहीं समझिये कि airbag है तो जान बचती है यह बात बिलकुल सच नहीं है बॉड़ी की strength पे भी निर्भर करता है कि कितनी safety आपको मिलती है उसके बाद airbag एक assistance का काम करते है not the primary support आगे मैं आपको समझाता हूँ कैसे वो assist करता है कैसे airbag is not everything अगली गाड़ी जो है वो 3 स्टार रेटेड नहीं है यानि कि कोई भी गाड़ी को 3 स्टार रेटेंग नहीं मिला है 4 स्टार में ही आपके पास 3 options है एक तो लीवा कवर कर दिया मैंने आपके लिए उसके बाद मैंने आपको बता दिया Polo, Polo को 4 स्टार है और तीसरी गाड़ी जिसको 4 स्टार ये सब स्टैंडर्ड आते हैं इंदकार और ये गाड़ी को भी फो स्टार रेटिंग मिलिए तो अगर आप बात करें पांच या साढ़े पांच लाक के अंडर अगर आपको एक सेफ गाड़ी चाहिए तो सबसे सेफ आज के तारिक में टियागो क्लेम की गई है प्योर ली आती है वागिनार में भी आपको बेस मॉडल में एक एरबैग दिया हुआ है और उसी वेरिंट को टेस्ट किया गया है ग्लोबल एंड कैप ने उस गाड़ी को जब टेस्ट किया तब उन्होंने ये पाया कि वागिनार को टू स्टार रेटिंग मिलेगी अगर हम केवल उनक एक एर बैग आती है जिसवज़ेसे सांट्रो ने भी दो स्टार स्कोर किये ये दोनों गाडिया सेम प्राइस पॉइंट पर आती है सेम सेगमेंट में हैं सिमिलर साइज इंजिन्स देती और दोनों के परफॉर्मेंस भी लगबग सिमिलर है कही ना कही और दोनों टॉल अब Swift में आपको standard दो airbags आते हैं, उसके बावजूद इस गाड़ी ने सिफ 2 स्टार स्कोर किया है, not 3 स्टार्स, जो एक थोड़ा disappointment है क्योंकि Swift एक बहुत ही जबर्दस गाड़ी है, चलाने में बहुत अच्छी है, performance, ride quality, handling ये सब में बहुत अच्छी है, और one of the best selling cards है भारत अब बढ़ते हैं उन गाड़ियों की तरफ जिन्होंने वन स्टार स्कोर किया है, यहाँ पर एक ही गाड़ी ने वन स्टार स्कोर किया है, वो है रेनो क्विड, वो भी उस वेरियंट में जिसमें आपको एक driver airbag आता है, क्विड में आपको दो airbags नहीं आते हैं, उसमें किया, Hyundai ने कहीं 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 लो स्कोर किया, रेनो ने भी कहीं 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 लो स्कोर किया, तो आप कोई ब्रैंड के साब से अगर आप देखते हैं, तो वेरियेशन अलग अलग है, दो गाड़ियों ने जीरो स्कोर किया था, राधर तीन गाड़ियों ने जीरो स्कोर किया था, लेकिन उसमें अब बदलाव आ जाएगा for a very simple fact की उन गाड़ियों में अब airbag डाल दी गई है तो आल्टो ने 0 स्कोर किया था, क्विड ने एक टाइम पर 0 स्कोर किया था in fact क्विड के तीन टेस्ट हुएते बिना airbag के तीनों में उसने 0 स्कोर किया था Celerio ने 0 स्कोर किया था पर अब सब गाड़ियों में airbag तो आता है इस विज़े से 0 स्कोर तो नहीं आने वाला है एक और एक गाड़ी जिसको 1 स्कोर मिला है वो है Datsun की Ready Go इस गाड़ी ने भी 1 स्कोर रेटिंग स्कोर किया है in the global end cap अब बढ़ते हैं to the other segment यहाँ पर मारूती Eco एक अनोखी गाड़ी है in its own segment और इसने 0 स्कोर किया था जब इसमें airbags नहीं थे अब number change हो जाएगा इसके बाद बढ़ते हैं towards the compact sedan segment इसमें 3 गाड़ियों का टेस्ट किया गया है एक तो है Zest, एक है Aspire और एक है Tata Tigor Zest को जब टेस्ट किया गया था Tata Motors की बिना airbag के उसने 0 स्कोर किया था पर जब उसमें airbag के साथ टेस्ट किया गया तो उसको 4 का rating मिला अब मैं आपको एक चीज बता दू के Zest में अब airbag compulsory आता ही है तो वो 0 का स्कोर हड़ गया है The same goes with other गाड़िया जिसने 0-0 स्कोर किया था इंदिया स्कोर्स उसके बाद, चार पॉइंट्स और एक गाड़ी ने स्कोर किया है Tata की Tigor ने So Tata की दोनों compact sedans ने 4-star rating लिये है Tigor और Zest, दोनों में 2 airbags ABS plus EBD standard दिया गया है 3-star rating स्कोर किया है, Ford की Aspire ने अब ये गाड़ी एक ऐसी गाड़ी है, जिसे हम जानते है, Ford being very safe and everything छे airbags आते हैं top end model में, पर जो गाड़ी टेस्ट की गई, उसमें केवल 2 airbags थे छे airbag का option नहीं टेस्ट किया था जैसे मैं आपको कहा ना कि अल्रेडी वो लोग जो गाड़ीयों में low number of airbags और कम safety features हैं, उनको test करें to test the real durability of the car तो इस वज़े से Aspire का भी उन्होंने lower variant लिया जिसमें cable 2 airbags थे हैं towards the SUV and UV segment, यहां पे भी safety बहुत important है और सब सोचते है कि SUV मतलब बहुत safe, तो सबसे safe गाड़ी कौन सी है इन SUV किन को 5 star मिले, तो SUV में दो गाड़ियों को 5 star मिले और दोनों भारतियत देश की manufactured गाड़ी है, भारत देश की designed गाड़िया है, एक है महिंद्र की XUV300, इसको सबसे जादा score मिला है across all the cars और इसमें भी आपको 6 airbags आते हैं, राधर इसमें आपको 7 airbags आते हैं पर इस गाड़ी को जो test किया था, उसमें केवल 2 airbags थे, फिर भी उसने highest score gather किया है in the global end cap, दुसरी गाड़ी जिसने 5 star score किया है और इंडिया की पहली 5 star crash rated गाड़ बनी Tata Nexon, यह दोनों compact SUV ने पूरे 5 star score किया है और यह definitely the most powerful and strongest cars बन गए हैं इंडिया सेग्मेंट, अगली दो गाड़िया जिन्होंने 4 star rating score किया है, एक तो है मारूती की तरफ से, वो है विटारा ब्रेजा, वेजा ने पूरे 4 star score किया, of course इस गाड़ी में 2 airbags ही आते हैं, base model या top model और इसी गाड़ी को test किया गया for that reason और इस गाड़ी ने 4 star पूरे score किया है यहाँ पे, महिंद्र का और एक product यहाँ पे आता है, which is the Maradzo, इसने भी 4 star score किया है, Maradzo महिंद्र की MUV है जो 2 साल पहले market में आई है और यह काफी बढ़िया product रहा है for itself in terms of space, comfort और इस गाड इसने 3 star score किया है वो 2 options है, एक तो है Renault की Duster, Duster को इन्होंने 1 airbag के साथ test किया, तो Duster पहले single airbag के साथ उपलब थी market में, और उन्होंने उसके साथ test किया, तो इसको 3 star मिला है, एक चीज और बता दू, Duster को उन्होंने बिना airbag भी test किया, जो पहले airbag के बिना आती थी और उ good sign, दुसरी गाड़ी जिसने 3 star score किया है, वो है Maruti Ortega, ये भी 7 seater गाड़ी है, जिसमें आपको 2 airbags आते ही है standard, और Global Encap ने इसको test किया है, दो गाड़िया जिसने 0 score किया था, पर उस ताइम पे उन्होंने airbags नहीं आते थे, अब airbags आते है, तो score definitely change हो जाएगा, तो आप इस score को neglect कर सकते हैं, एक तो है Scorpio और दुसरी है Logi, इन दोनों गाड़ियों में 0 आपको rating मिला था, in terms of crash test, पर अब इसमें भी airbags आते हैं, तो all in all मैं ये कहूंगा, कि because हमारी सरकार ने rules change किये हैं, और airbag compulsory कर दिया है हर गाड़ी में, तो जिन गाड़ियों को 0 था, वो 0 नहीं रहेगा, आगे तो बढ़ जाएंगे at least 1 to 2 star तो minimum score हो जाएगा, but at least गाड़ी ऐसी ले लो आप जिसको कम से कम 4 star rating तो है minimum, ताकि आप और आपकी family safe रहे, mileage गाड़ी में होना अच्छा है, गाड़ी का resale होना अच्छी बात है, पर safety सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपके ल हमारा आज का video on these vehicles, जिस तरह से हम लड़ रहे हैं, quarantine car brand और also fighting उनके भी फिलाल sales बंद है, और जैसे ही quarantine period end होगा, आप जाके अपनी मन पसंद गाड़ी खरीच सकते हैं dealership से, already काफी companies इनके online sales चालू कर चुकी है, तो यह था हमारा आज का video, पसंद आया है, पसंद क्या, इत भी सवालों, comments में पूट लियो, उनके जवाब में आप तक जल से जल पहुचाँगा, और हां subscribe करना मत बूलिए to the Motor Octane YouTube channel, मिलेंगे कल फिर से एक नए वीडियो के साथ, see you soon